प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
18 अक्टूबर मंगलवार। पहला पाठ तीमुथि के नाम संत पौलुस का दूसरा पत्र, अध्याय चार, पद संख्या दस से सत्रह तक। क्योंकि देमास इस संसार की ओर आकर्षित हो गया और वह मुझे छोड़कर थेसलनीके चला गया है। क्रेसेंस गलातिया चला गया और तीतुस दलमातिया। केवल लूकस मेरे साथ है। मार्कुस को अपने साथ लेकर आओ, क्योंकि मुझे सेवा कार्य में उनसे बहुत सहायता मिलती है। मैंने तुखिकुस को एफेसुस भेजा है। आते समय लबादा, जिसे मैंने त्रोआस में कार्पुस के यहाँ छोड़ दिया था, और पुस्तक विशेषकर चर्मपत्र लेते आओ। सिकंदर सुनार ने मेरे साथ बहुत अन्याय किया। प्रभु उसको उसके कर्मों का फल देगा। तुम भी उससे सावधान रहो, क्योंकि उसने हमारी शिक्षा का बहुत विरोध किया। जब मुझे पहली बार कचहरी में अपनी सफाई देनी पड़ी तो किसी ने मेरा साथ नहीं दिया। सब ने मुझे छोड़ दिया। आशा है उन्हें इसका लेखा देना नहीं पड़ेगा। परंतु प्रभु ने मेरी सहायता की और मुझे बल प्रदान किया, जिससे मैं सुसमाचार का प्रचार कर सकूं और सभी राष्ट्र उसे सुन सके। मैं सिंह के मुंह से बच निकला। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार प्रभु यीशु का पवित्र सुसमाचार, अध्याय 10, पद संख्याएँ 1 से 9 तक।
इसके बाद प्रभु ने अन्य बहत्तर शिष्य नियुक्त किए और जिस जिस नगर और गांव में वे स्वयं जाने वाले थे वहां दो दो करके उन्हें अपने आगे भेजा। उन्होंने उनसे कहा, फसल तो बहुत है परंतु मजदूर थोड़े हैं, इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वो अपनी फसल काटने के लिए मजदूरों को भेजे। जाओ, मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूं। तुम न थैली न झोली और न जूते ले जाओ और रास्ते में किसी को नमस्कार मत करो। जिस घर में प्रवेश करते हो सबसे पहले यह कहो, इस घर को शांति। यदि वहां कोई शांति के योग्य होगा तो उस पर तुम्हारी शांति ठहरेगी, नहीं तो वो तुम्हारे पास लौट आएगी। उसी घर में ठहरे रहो और उनके पास जो हो वही खाओ पियो, क्योंकि मजदूर को मजदूरी का अधिकार है। घर पर घर बदलते ना रहो। जिस नगर में प्रवेश करते हो और लोग तुम्हारा स्वागत करते हैं तो जो कुछ तुम्हें परोसा जाए वही खा लो। वहां के रोगियों को चंगा करो और उनसे कहो, ईश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ गया है। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रीस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाइयों बहनों, आज 18 अक्टूबर को हम संत लूकस का पर्व मनाते हैं। जिस सुसमाचार लेखक से हमने आज का सुसमाचार पढ़ा वही संत लूकस। लूकस सीरिया की राजधानी अंताकिया के निवासी थे। वे पेशे से वैद्य थे, जिन्हें हम हकीम या डॉक्टर भी कह सकते हैं। वे यूनानी थे और आदिम कलीसिया के सबसे पहले गैर यहूदियों में से एक ईसाई धर्म में आने वाले व्यक्ति लूकस हैं। एक बार संत पौलुस अपने दूसरी मिशनरी यात्रा के दौरान बीमार पड़ गए और वे डॉक्टर लूकस के पास पहुंच गए, उनसे परामर्श लेने के लिए, उनसे चिकित्सा प्राप्त करने के लिए, और पौलुस ठीक भी हो गए। और उसके बाद पौलुस ने लूकस को सुसमाचार सुनाया। लूकस का मन परिवर्तन हो गया। तब से लेकर लूकस संत पौलुस के मिशनरी सहयोगी बने।
वे गैर यहूदियों के महान प्रेरित संत पौलुस के साथ यात्राएं लगातार करते रहे, मिशनरी यात्राएं करते रहे। जब संत पौलुस थेसलोनिकिया में, एथेंस में, कुरिन्थ में यात्रा कर रहे थे और बाद में एफेसुस में तीन साल रहकर सुसमाचार की घोषणा कर रहे थे, उस समय लूकस ने ही फिलिप्पी की कलीसिया को संभाला और फिलिप्पी में रहकर यीशु के सुसमाचार की घोषणा की। प्रेरित से हमें पता चलता है कि संत पौलुस के साथ लूकस यरूशलेम गए और जब पौलुस कैसरिया में कारागार में बंद थे तब लूकस ने पौलुस से मुलाकात की और इसी दौरान ही संभवतः लूकस ने सुसमाचार की रचना की। और लूकस का व्यक्तित्व पौलुस से प्रज्वलित और उद्दीप्त थे, इसीलिए पौलुस ने मौखिक रूप से जो भी सुसमाचार की घोषणा की उसे आ, लिखित रूप से आ, लूकस ने लिखा। और इसीलिए बाइबल के पंडित लोग, विशेषकर संत जरोम और संत क्रिसोस्टम, लूकस के सुसमाचार को संत पौलुस का सुसमाचार भी कहते हैं। लूकस ने पूरी विश्वस्तता के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ पौलुस की सारी बातों को अपने सुसमाचार में लिखा। लूकस के द्वारा सुसमाचार रचित करने के पहले संत मत्ती ने अरमाई भाषा में सुसमाचार की रचना की थी और संत मार्कुस के द्वारा रचित सुसमाचार भी लूकस के सामने था। संत लूकस ने मत्ती और मार्कुस के सुसमाचार से प्रेरणा लेकर, बहुत सारी जानकारियां लेकर अपने सुसमाचार की रचना की। और आ, ये सवाल उठता है, क्या फर्क है इन तीनों सुसमाचार में? लूकस के सुसमाचार में हम क्रिस्तीय पवित्रता, क्रिस्तीय दरिद्रता यानी सादगी, गरीबी और क्रिस्तीय आनंद के मूल्यों के बारे में सुनते हैं। उन बातों पर लूकस जोर देते हैं। लूकस के सुसमाचार में बहुत सारी रोचक घटनाओं का वर्णन हम सुनते हैं।
सबसे पहले स्वर्गदूत गब्रियल मरियम के पास आते हैं और पवित्र आत्मा की शक्ति से मरियम यीशु को अपने गर्भ में धारण करेगी, ये शुभ संदेश स्वर्गदूत सुनाते हैं। और उसके बाद मरियम का एलिजाबेथ से भेंट और यीशु का जन्म और यीशु का बचपन आदि बातें हम विस्तार से लूकस के सुसमाचार में सुनते हैं। जिस तरीके से लूकस इसका वर्णन करते हैं, अन्य सुसमाचार में इस तरह का वर्णन नहीं है। संत लूकस ने बहुत कठिन परिश्रम करके, अथक प्रयास करके इन सारी घटनाओं को, आ, इनके वृत्तांत को अलग-अलग व्यक्तियों से बात करके जुटाया होगा और विशेषकर माँ मरियम से बहुत सारी जानकारियाँ लूकस ने ले ली। इसलिए लूकस के सुसमाचार को कुछ लोग माँ मरियम का सुसमाचार भी कहते हैं। लूकस बहुत पढ़े लिखे व्यक्ति थे, यूनानी भाषा के बड़े ज्ञानी थे और इसीलिए उच्च स्तरीय यूनानी साहित्यिक भाषा में सुंदर, आकर्षक तरीके से, रोचक तरीके से उन्होंने सुसमाचार की रचना की और उन सारी घटनाओं को समकालीन इतिहास के साथ उन्होंने जोड़ कर लिखा। पढ़े लिखे यूनानी लोगों को सुसमाचार और विश्वास की ऐतिहासिकता को समझाने के लिए, आ, ताकि वे इसकी इतिहा-, इसके इतिहास को स्वीकार करें और उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि समझाने के लिए लूकस ने इस बात पर जोर दिया कि परमेश्वर की दया और क्षमा सबके लिए है, यहूदियों और गैर यहूदियों के लिए है। प्रभु की कृपा सार्वभौमिक है। ये बात लूकस के सुसमाचार में दृष्टांतों के बारे के द्वारा हमें पता चलता है। इसलिए आप ध्यान दीजिएगा कि लूकस के सुसमाचार में ही भले सामरी का दृष्टांत मिलता है, उड़ाव पुत्र का दृष्टांत मिलता है। जब संत पौलुस गिरफ्तार होकर रोम में कैद में थे, उस समय लूकस उनके साथ रहे, दो बार उनके पास गए और संभवतः उसी समय आदिम क्रिस्तीय समुदाय के इतिहास को लूकस ने विस्तार से लिखा, जो आज हमारे पास प्रेरित चरित्र ग्रंथ के रूप में उपलब्ध है।
संत पौलुस की शहादत के बाद माना जाता है कि लूकस वर्तमान युगोस्लाविया के दालमातिया गए और वहाँ सुसमाचार की घोषणा की। उसके बाद वे यूनान में आए और यूनान में आ, उनकी मृत्यु हुई और माना जाता है कि सुसमाचार की घोषणा करते हुए उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया। माना जाता है कि लूकस एक बहुत अच्छे चित्रकार थे, कांच पर वो चित्रकारी करते थे और इसीलिए वे कलाकारों के संरक्षक माने जाते हैं। संत लूकस वैद्यों या डॉक्टरों के भी संरक्षक है और जो कसाई लोग हैं और मुंशी लोग हैं, इनके भी संरक्षक संत लूकस माने जाते हैं। मेरे प्रिय भाइयों बहनों, आज के सुसमाचार में लूकस यीशु के द्वारा बहत्तर शिष्यों को अलग-अलग गांवों और नगरों में भेजे जाने का वृत्तांत सुनाते हैं। यीशु ने शिष्यों को दो-दो करके भेजा और जहां कहीं यीशु को स्वयं जाना था वहां अपने इन दो-दो शिष्यों को अपने आगे उन्होंने भेजा, अपने अग्रिम संदेश वाहक के रूप में, ताकि वे जाकर वहां तैयारी करें, लोगों के हृदयों को तैयार करें। और यीशु उनसे कहते हैं, फसल तो बहुत है पर मजदूर थोड़े ही है। ये फसल शब्द अक्सर गलतफहमी का कारण बन जाता है। फसल का मतलब ये नहीं कि कलीसिया के सदस्यों की संख्या बढ़ाने के लिए उन लोगों को भेजा जाता है, नहीं। फसल यानी जो पीड़ित है, शोषित है, जो बंदी हैं, जो विभिन्न रूढ़िवादी विचारधारा में आ, उसके जंजीरों में जकड़े हैं, जो अंधे हैं, जो लूले हैं, लंगड़े हैं, जो बहरे हैं, इन्हें भी मुक्ति की ज़रूरत है और उन्हें उनका उद्धार करके जीवन धारा में, जीवन के मार्ग पर ले आने के कार्य को ही फसल कहते हैं और वही फसल काटने के लिए शिष्यों को भेजा जाता है। और इसी कार्य को करने के लिए यीशु आए और यीशु अपने आगे अपने से पहले अपने शिष्यों को भेजते हैं और ये कार्य आसान नहीं है, बहुत ही कठिन है, खतरनाक कार्य है। ये कार्य खतरे से मोल लेने का कार्य है और इसीलिए कहते, यीशु कहते हैं, जाओ मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूं। भेड़ों का मतलब विनम्रता के साथ, सादगी के साथ, यीशु की तरह विनम्र होकर और निर्धन होकर उन्हें भेजा जाता है। और किसी तरह के संसाधन की कोई ज़रूरत नहीं। यीशु मना करते, ना थैली, ना झोला, ना बटुआ, ना जूता ले जाओ, ये इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं, बस प्रेम की ज़रूरत है, वही उनका साधन होगा। और भेड़िया, भेड़ियों के बीच में, माने समाज के उन असामाजिक तत्वों के बीच में भी उन्हें जाना होगा और ये भेड़िया रूपी लोग उनका विरोध करेंगे, विरोध का सामना करना होगा। यीशु ने उस समय जो कहा था, आज के दौर में जब हम देखते हैं कि समाज में बहुत सारे भेड़िए हैं जो सुसमाचार के प्रचारकों को तंग करते हैं, उन्हें जेलों में बंद करते हैं। पिछले कुछ महीनों में या पिछले कुछ वर्षों में हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के गांव-गांव में सुसमाचार के प्रचार करने वाले लोगों को पीटा जाता है, जहां प्रभु के सेवक लोग प्रार्थना करते हैं, लोगों को एकत्रित करके उनके, उनके बीच में सुसमाचार सुनाते हैं, रोगियों की चंगाई के लिए प्रार्थना करते हैं, उन्हें पीटा जाता है, मारा जाता है, उन्हें गिरफ्तार करके पुलिस ले जाती है, जेल में बंद कर देते हैं। आज भी बहुत सारे लोग जेलों में बंद है। हर इतवार का दिन यहाँ के सुसमाचार के प्रचारकों के लिए खौफनाक दिन बन जाता है, बहुत सारे लोग बंद हैं। तो यीशु ने जो कहा कि भेड़ियों के बीच में मैं तुम्हें भेड़ों की तरह भेजता हूं, आज साकार हो गया है। लेकिन यीशु हमें चेतावनी दे रहे हैं कि हमें डरना नहीं चाहिए, हमें हिम्मत चाहिए। भेड़ जो है आगे बढ़ते हैं, अपने से नहीं जाते। वे भेड़, अ, चरवाहे के दिशा निर्देश में आगे बढ़ते हैं। हमें भी यीशु के दिशा निर्देश में आगे बढ़ना है, सुसमाचार का प्रचार करना चाहिए और हिम्मत हमें चाहिए। ये हिम्मत, ये विश्वास कि प्रभु हमारे साथ है। और जितने ज़्यादा हम प्रताड़ित किए जाएँगे, उत्पीड़ित किए जाएँगे, शोषण के शिकार होंगे, उतना ज़्यादा प्रभु का कार्य बढ़ेगा और प्रभु के सुसमाचार का कार्य बढ़ेगा। और इसीलिए हिम्मत के साथ इस कार्य को करना होगा। यीशु अपने शिष्यों को भेजते हुए उन्हें कहते हैं, वहां के रोगियों को चंगा करो और उनसे कहो ईश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ गया है। रोगियों के लिए प्रार्थना करना, रोगियों को चंगा करना, ये एक विशेष जिम्मेदारी दी गई है। याकूब के पत्र के पांचवें अध्याय के तेरहवें और चौदहवें पद पर हम पढ़ते हैं, याकूब लिखते हैं, यदि आप लोगों में कोई कष्ट में हो तो वो प्रार्थना करे, कोई प्रसन्न हो तो भजन गाए, कोई अस्वस्थ हो तो कलीसिया के अध्यक्षों को बुलाए और वे प्रभु के नाम पर उस पर तेल का विलेपन करने के बाद उसके लिए प्रार्थना करे। और ये प्रतिदिन हम देखते हैं कि जिन रोगियों के लिए प्रार्थना की जाती है रोगी चंगे हो जाते हैं। और ये कार्य यीशु हमें सौंपते हैं, रोगियों के लिए प्रार्थना करे, उन्हें चंगा करे और उन्हें उद्धार लाए। सेवा का कार्य हम सभी कर सकते हैं। चाहे हमें से कोई शायद सुसमाचार के प्रचार के लिए घर घर नहीं जा सकते, लेकिन जो इस तरह का कार्य नहीं कर सकते वे लोग भी रोगियों के लिए सेवा का कार्य कर सकते हैं। हमारे पड़ोस में जो रोगी हैं, हमारे अगल बगल में, हमारे गांव में, हमारे मोहल्लों में, हम अस्पतालों में या वृद्धाश्रम में या अनाथालय में जो भी रोगी है, जो बेसहारे हैं, उनके साथ हम कुछ पल बिताए, उनको प्रोत्साहन दे, उन्हें अच्छे शब्द सुनाए, सुसमाचार सुनाए, उनके लिए प्रार्थना करे, उनकी सेवा शुश्रूषा करे। यही सुसमाचार के प्रचार का एक तरीका है। यीशु कहते हैं कि घोषणा करो, उनसे कहो कि ईश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ गया है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि ईश्वर का राज्य का मतलब दुनिया के अंत के बारे में है। नहीं, हम स्वयं ईश्वर का राज्य बन सकते हैं। ईश्वर का राज्य का मतलब है प्रेम का राज्य, शांति का राज्य, सेवा का राज्य, परोपकार का राज्य। हम स्वयं ईश्वर का राज्य बने, रोगियों के बीच में, पीड़ितों के बीच में, निराश लोगों के बीच में, हताशा से लो, जो लोग गुजर रहे हैं, जो लोग अवसाद में के दौर में हैं, उन सब के बीच में हम ईश्वर का राज्य बन जाए। संत लूकस की तरह जो स्वयं वैद्य थे, डॉक्टर थे, अपनी मिशनरी यात्रा के यात्राओं के दौरान उन्होंने लोगों को चंगा किया, सुसमाचार सुनाया। मदर तेरेसा की तरह जिन्होंने गलियों में, गटरों में, नालों में पड़े हुए लोगों को उठाया और उनकी मदद की और उनकी सेवा शुश्रूषा की। हम भी स्वयं ईश्वर का राज्य बने, ईश्वर का सुसमाचार बने, यीशु के प्रेम के पैगाम सुनाने वाले बने। आइए हम प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान प्रेमी पिता ईश्वर, हम संत लूकस के लिए तुझे धन्यवाद देते हैं, उनके खूबसूरत सुसमाचार के लिए धन्यवाद देते हैं। ईश्वर के राज्य की घोषणा करने के लिए तू हमें जो जिम्मेदारी दे रहे हैं प्रभु, उस जिम्मेदारी को हम स्वीकार करते हैं। हमें हिम्मत दे, हमें बल दे, हमें बुद्धि और विवेक दे कि तेरे दिशा निर्देश में हम तेरे प्रेम के, तेरे शांति के, तेरे राज के सुसमाचार के संदेश वाहक बने। हमारे जीवन के हर एक शब्द, हमारे जीवन के हर एक कार्य, हमारे हर एक कदम तेरे सुसमाचार की घोषणा बन जाए। ये प्रार्थना करते हैं क्रिस्त हमारे प्रभु के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।